दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी एक्साइटिंग रहेगी क्योंकि मैं शॉर्ट टर्म में क्रिप्टो के बिटकॉइन के सूरत हाल के बारे में जिक्र करूंगा, साथ ही साथ लॉन्ग टर्म में एक ऐसा फ्रैक्टल जो काफ़ी बड़े महाबुल मार्केट की तरफ इशारा कर रहा है, जो कि मेरा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, which is always being very bullish. Yes, short term में ज़रूर थोड़े से खतरे के बादल हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। और कल हमने अपने ट्विटर चैनल पर पूछा था कि आप बताइए कौन से ऑल्ट कॉइन्स के बारे में आप विश्लेषण करवाना चाहते हैं, तो आपकी पसंद के बेसिस पर दो बड़े ऑल्ट कॉइन्स के बारे में आज विश्लेषण होगा और वो Ethereum नहीं है, तो वीडियो अंत तक देखिएगा और वीडियो के अंत में आपसे पचास डॉलर का सवाल भी पूछा जाएगा, जिसका सही उत्तर देने पर आप पचास डॉलर जीत सकते हैं। तो विदाउट एनी फर्दर अडू शुरू करते हैं वीडियो। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल को आगे बढ़ने में हेल्प कराइए और अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर अब देखिए, अगर हम फोर आवरली टाइम फ्रेम पर देखें तो ये से हायर लोज की एक श्रृंखला बन रही है, तो एटलीस्ट एक, एक ऊपर जाने की तरफ का इशारा है। बट अगेन ये एक तरह से बियरिश इंडिकेशन, इंडिकेशन होता है, इससे ब्रेकआउट, ब्रेक डाउन होकर प्राइस नीचे गिरने की तरफ रहता है। But don't get bogged down by these massive candles. Actually अगर आप देखें तो ये पूरा का पूरा जो इस समय आपके सामने चित्र है, ये मुश्किल से 200-300 डॉलर के बीच की का खेल है। मतलब बिटकॉइन 200-300 डॉलर के अंदर ही घूम रहा है, उनतीस हज़ार, उनतीस हज़ार एक सौ, उनतीस हज़ार दो सौ, मैक्सिमम उनतीस हज़ार चार सौ। अगर स्टॉक मार्केट की तरफ रुख करें तो स्टॉक मार्केट फ्राइडे को बहुत ज़्यादा बड़ी एनगल्फिंग कैंडल, कैंडल लेकर बंद हुई थी, बड़ी ही रेड जूसी कैंडल थी। और आज जो इसका फ्यूचर्स खुलना है संडे को रात को, वो निर्धारित करेगा कहीं ना कहीं कि हम किस गली जा रहे हैं, अपना कोई ठिकाना नहीं। बट I think अगले हफ्ते थोड़ा सा हम लोग निर्णय ले लेंगे क्रिप्टो के, बिटकॉइन के आने वाले आगामी श्रृंखला के, के लिए। बट मैं आपको आज का हीरो एक ऐसा फ्रैक्टल दिखाऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़े बुल मार्केट की तरफ इशारा कर रहा है। ये क्या है, बेसिकली 2015 से 17 का जो की जो श्रृंखला थी उसको कंपेयर कर रहे हैं हम 2021 से 23 की या 2022 से 23 की। तो यहाँ पे तीन चीज़ें हैं। नीचे सबसे नीचे हमारे पास है MACD, right. MACD over the period, period of two years higher lows बना रहा था, ऊपर ऊपर जा रहा था। 2022-23 में भी ऐसा ही है, मतलब जो मैकडीज की गिरावट की दर, दर है वो कम होती जा रही है। ये वाला जो अभी हाल फिलहाल का पिछले एक साल का, का पीरियड है। दूसरी चीज़ यहाँ पर है जो स्टॉकेस्ट, स्टॉकेस्टिक आरएसआई की, जो पहले चरण में नीचे गिरता हुआ जाएगा और उसके बाद ट्रेंड रिवर्सल होगा। ये 2015, 16, 17 में हुआ था। Trend reversal was a start of a महा bull market. Obviously plus minus two three months लग जाते हैं, हमें थोड़ी सी पेशेंस रखनी पड़ेगी। ट्रेंड रिवर्सल स्टॉकेस्टिक आरएसआई का 2023 में भी हो चुका है, या ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जनवरी पे हम लोग ट्रेंड रिवर्सल ले, ले चुके हैं। तो मेरे विचार से टेक्निकली हम लोग इस समय बुल मार्केट में हैं। और तीसरा जो है मार्केट का फाइनली 50 और 200 वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर आकर प्रतिस्थापित करना। तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो प्राइस 2015, 16, 17 में ये जो आपको लाइनें वैसे ठीक से दिखेंगी नहीं, येलो कलर की जो लाइन है 50 days moving 50 weeks moving average और रेड कलर की लाइन जो है 200 वीक्स मूविंग एवरेज का जो है ये लाइंस हैं। और कहीं ना कहीं स्टॉकास्टिक आरएसआई के फ्लिप होने के बाद अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर हम 20 वीक्स मूविंग एवरेज के ऊपर गए थे।
ठीक उसी तरीके से जैसे हमने 2021 में 22 में बल्कि हम उसके ऊपर गए थे, बट उसके उसके बाद से नीचे नीचे चल रहे हैं। फाइनली अगर आप यहाँ पर ब्रेकआउट देखेंगे, रेड और येलो लाइन दोनों यानी कि 50 और 200 वीक्स मूविंग एवरेज के हम फाइनली ऊपर आ चुके हैं। So I think that is a sign कि वो वाली आ, आ, जो पूरी की पूरी बुल मार्केट है 2017 उसके बाद चलने वाली 18, 19, 20 की जो बुल मार्केट है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर कॉपी होती दिखाई दे रही है। तो I think बहुत सारे लोग कह रहे हैं नेगेटिव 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 बिटकॉइन नीचे जाएगा, मई अब अगस्त सितंबर में बड़े क्रैश आएंगे। तो तो किसी की मत सुनो। येस क्रैशेज अगर आएंगे भी तो स्टे इन्वेस्टेड इन क्रिप्टो, आपको मौका नहीं मिलेगा, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। एनीवेज, वीडियो की दूसरे भाग में हम कुछ नेगेटिव बात भी करेंगे। मेरा यहाँ पर काम खाली होपियम फैलाना नहीं है, सच्चाई का भी सामना कराना है। तो एक बड़ी घटना जो है यहाँ पर मुझे लगता है घटित होने वाली है हुओबी की तरफ से। Huobi Justin Sun, Justin Sun CZ के ही दूसरे भाई हैं, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा कांड कर रहे हैं। खबर ये बड़ी आई है कि चाइना में हुओबी के दो बड़े एग्जीक्यूटिव्स को अरेस्ट किया गया है। कारण पता नहीं है और पता चलेगा डिटेल में, उनसे इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। बट हुओबी के बारे में मैं आपको बताऊं दोस्तों, बड़ी एक्सचेंज है, बुरी तरह से क्रैश होगी, ये मैं दावे के साथ बोल सकता हूं, क्योंकि इतने ज़्यादा उल्टे सीधे कांड हो रहे हैं इसके साथ, इतनी सारी सारी माल प्रैक्टिसेस है। गौर से समझना, अभी आप क्रिप्टो एक्सपर्ट बन जाओगे अगले पाँच मिनट के अंदर अंदर अगर आपको फ्रॉड डिटेक्ट करना है। और बहुत सारे भोले कस्टमर्स इस बारे में फंस जाते हैं, है ना। सो, अभी क्या किया इन्होंने, बेसिकली इन्होंने यूएसडीटी को तबाह करने के लिए प्लानिंग करी है। बट चलो तबाह करें, हमें फर्क नहीं पड़ता है, बट अपनी जेब भर रहे हैं ये इसके थ्रू थ्रू। अब क्या हो रहा है देखिए, ये ये ऑन चेन डेटा का चार्ट है हुओबी के, हुओबी के अकाउंट के अंदर, हुओबी का जो कि ऑडिटेड अकाउंट है। तो अब क्यों बताया जा रहा है कि हुओबी इंसॉल्वेंट है? क्योंकि ये पहली बात तो क्या कर रहे हैं, मार्केट में इन्होंने एक नई चिट स्कीम निकाली है, नया इन्होंने एक कॉइन निकाला था S T U S D T. S T U S D T यानी कि स्टेक करो यूएसडीटी को और साढ़े चार पाँच परसेंट जो है उस पर यील्ड ले लो। अब लोग क्या कर रहे हैं, लोग तो USDT, S T U S D T में निवेश कर रहे हैं, मेरे आपके से लोग खरीद रहे हैं, but the balance of amount on amount held on Huobi is dramatically going down. जैसे एफ टी एक्स ने कहा था, जैसे बाईनैंस ने किया, किया था, ये लोग भी एक फर्जी अकाउंट, फर्जी कॉइन क्रिएट करके लोगों से पैसा ले रहे हैं उसके। और क्या स्कीम क्या है, आप S, S T U S D T खरीदो, कैसे, अपने टेथर को बेचो, और तो इससे मैसिव अमाउंट में टेथर सेल ऑफ हो रहा है। और ये क्या कहते हैं, हम उसके बदले में S T U S D T खरीदेंगे और खरीद के उससे आपको यील्ड ला के देंगे। बट वो पूरा का पूरा पैसा जो इकट्ठा कर रहे हैं ना, वो जस्टिन सन की जेब में जा रहा है। क्यों? क्योंकि amount held by, not on the exchange but held by Huobi as per the blockchain is going rapidly down.
ये साढ़े चार परसेंट की यील्ड कैसे ला के दे रहा है? सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों, अगर आप किसी को यील्ड देने का प्रॉमिस करते हो तो आप उसको इंटरेस्ट देते हो, प्रिंसिपल तो आपके पास रहता है ना, तो ये साढ़े चार परसेंट का इंटरेस्ट लोगों को दे रहे हैं और भोले लोग ये नहीं समझ रहे कि उनका सौ परसेंट पैसा फंसने वाला है। नाइन्टी एट परसेंट पैसा जो है वो लोगों से जिन्होंने एस टी का खरीदा है वो ऑन चेन पे मिसिंग है। पाँच सौ मिलियन डॉलर से ऊपर की जो रिडम्पशन है ये खा गए हैं पिछले मात्र कुछ दिनों में। तो जस्टिन सन अगले फ्यूजिटिव हैं, अगला बड़ा कांड करने की तैयारी में हैं और as per the on chain Merkle tree audit के मात्र 63 मिलियन यूएसडीटी के इक्विवेलेंट का अमाउंट इनके पास पड़ा है, राइट। एंड आई थिंक लोगों ने तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स रखे हुए हैं, राइट। सॉरी माफ कीजिएगा, 631 मिलियन डॉलर का होना चाहिए और मात्र 90 मिलियन डॉलर्स का है, एक बिलियन नहीं है, six hundred thousand, six, six hundred million dollars है, बिलियन से एक थोड़ा सा कम, यानी कि भारतीय नंबर्स में बोले तो करीब 5000 करोड़ होने चाहिए और उसके बदले नब्बे मिलियन मतलब कितना होगा, सात सौ करोड़ पड़े हैं, चार हज़ार करोड़ इन्होंने गायब कर दिए हैं। और ये भाई साहब इस बात को सीरियसली नहीं ले रहे हैं, इन्होंने ट्वीट करी कल फोर, फोर ये मतलब सीजी को कॉपी कर रहे हैं, सीजी भी अक्सर ऐसे वर्ड्स को डालते रहते हैं कि मतलब एक और फंड आएगा हमारे नाम पे। खैर हम अब तीसरे चरण की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो का जो हमने आपको बोला था हम आपको मेन ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बताएंगे। कल आपने ट्विटर पे सवाल पूछे थे तो हमने दो ऑल्ट कॉइन्स आपकी पसंद पर चुने हैं। काफ़ी ज़्यादा तो लोगों ने बिटकॉइन कैश के बारे में पूछा था कि बिटकॉइन कैश का क्या होने वाला है, तो yes, Bitcoin Cash from June hundred dollars to almost end of June three hundred dollars तक ये चला गया था, तो ऑलमोस्ट थ्री एक्स प्राइस इसमें हुआ था। उसके बाद काफ़ी तेज़ी से नीचे आया है। इसका कारण सीधा सीधा ये था, सिटाडेल जो एक बड़ी इंस्टीट्यूशन बैक्ड कंपनी है, उसने जो नई एक्सचेंज बनाई थी ईडीएक्स, उन्होंने केवल चार कॉइन्स को लिस्ट करने की बात की थी, Bitcoin, Ethereum, Litecoin and Bitcoin Cash. So एक तरह से मार्केट ने माना कि बिटकॉइन कैश को इंस्टीट्यूशनल अप्रूवल मिल गया। इसके चक्कर में ये इसको बड़ा पंप मिला, आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम से टावरिंग, दो मात्र हफ्तों में इसने ऑलमोस्ट पैसा ट्रिपल कर दिया था। बट दोस्तों इस मधुमक्खी के छत्ते पे हाथ मत डालो। जैसा आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म अगर मैं ट्रेंड लाइन बनाऊं 2020 से अब तक की, तो ये अब एक सपोर्ट लेवल पे आ गया है, करेक्ट हुआ है, दो सौ उनतीस डॉलर पे आ गए। बट उससे इंपॉर्टेंट दोस्तों, don't get fascinated and attracted by short term gain. Yes, 300 से 227 पे आ गया, नो प्रॉब्लम, अच्छी खासी गिरावट है। तो कई लोग सोचेंगे अब मैं एवरेज कर लेता हूँ, मैंने 280 पे खरीदा था, 300 पे खरीदा था, या मैंने खरीदा ही नहीं और दोबारा से 300 पे चला गया, तो yes it can go back to 200। But before that एक बार इस चार्ट पे नजर दौड़ाइए, मैक्स टाइम फ्रेम है 2017-18 में ये चार हज़ार डॉलर का गया था, but despite all of the market movement it is only going down, it is not coming back to its previous high. So मोटा मोटा बिटकॉइन जो है वो, बिटकॉइन कैश जो है वो बिटकॉइन का ही एक फोर्क है, कॉपी है, बट कोई स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, कोई कैपेबिलिटीज़ नहीं है, कोई अडॉप्शन नहीं है, केवल yes based on some temporary rumours, based on some positive news it can pump. But always remember that जब बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई पे दो बार गया पिछले दो साइकिल्स में, बिटकॉइन कैश कहीं नहीं गया। So I think you don't want to put your hand into this beehive. So मेरी, मेरा मानना है, और मैं गलत भी हो सकता हूँ, बिटकॉइन कैश से दूर रही है। बट अगर आप रियली एडॉप्शन बेस्ड किसी नई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ऑप्टिमिज्म, ऑब्वियसली बिल्कुल स्पॉन्सर्ड सेक्शन नहीं, मैं अपना राय बता रहा हूँ। लोग ये भी पूछते हैं, कल ट्विटर पे बहुत लोगों ने पूछा था कि अगला सोलाना, अगला एथेरियम, तो एक महीने में डबल हुआ है, ज़्यादा पुराना नहीं है, जून 2022 में लॉन्च हुआ था। सुपर चेन इसको बुलाते हैं। और क्यों मैं बताता हूँ कि आपको अडॉप्शन की तरफ ज़रूर देखना चाहिए कि किस ब्लॉकचेन को यूज़ किया जा रहा है ज़्यादा से ज़्यादा। अब पहला सबसे दो बड़ी बड़ी बड़े महा बड़े कॉइन इस पे जो है लॉन्च हुए हैं ऑप्टिमिज्म पे। और वैसे आप अगर आप देखें तो बयालीस मात्र रैंक है, इसकी मार्केट कैप अभी भी ज़्यादा बड़ी नहीं है despite all the pumps and all, right. So और मैं अगेन आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप एक सत्तर पे खरीदें, अगर आप देखें थोड़े दिन में क्रैश होके ये तीन डॉलर से साठ सत्तर सेंट्स पर भी चला गया था। बट अडॉप्शन देखिए, अभी आपको कुछ दिनों पहले मैंने बताया था कि कॉइन बेस, बेस नाम के प्रोटोकॉल पे, जो कि बेस प्रोटोकॉल ऑप्टिमिज्म के ऊपर बना हुआ है, नया कॉइन लॉन्च हुआ था बॉल्ड, जिसकी हालांकि धज्जियां उड़ गई थी। इसके बाद नंबर दो, तो बेसिकली सुपर चेन का मतलब क्या है? सुपर चेन का मतलब है although it is an L two, layer two, you can create your own blockchain on top of Optimism. So <clears throat> जो कॉइन बेस का बेस है, बेस लैंग्वेज, बेस ब्लॉकचेन, वो ऑप्टिमिज्म के ऊपर बनी हुई है। उसके बाद अभी आपने हाल में सुना होगा world coin, world coin is been made on top of Optimism. So Optimism का प्रैक्टिकल यूसेज बहुत हो रहा है, बड़े बड़े कॉइन्स इसके ऊपर आ रहे हैं, बड़े बड़े डेक्सेस बनने की तैयारी में है, and it is at a still very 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 early stage. Yes, three dollar is the all time high just few weeks before, और अभी ये ऑलमोस्ट साठ सत्तर डॉलर से वापसी किया है। I wish I would have bought at sixty seventy. In full disclosure, मेरे पास अभी भी कोई भी ऑप्टिमिज्म नहीं है, तो आप ऐसे मुझे कोई अंतर्यामी मत समझिए कि मैंने बहुत जल्दी खरीद लिया कुछ no, but I will also maybe try to wait for another correction, क्योंकि अगेन साठ सत्तर डॉलर पे हम, साठ सत्तर सेंट्स पे हमसे मिस हो गया और अभी सवा डॉलर पर है, डेढ़ डॉलर पर है। Let it correct. But Bitcoin Cash से मैंने कंपेयर किया है इसका, क्योंकि yes things can go up, but don't get fascinated by just the pump. So this was the answer on the top hundred altcoins, जिसका सवाल हमने पूछा था ट्विटर पे। आप जाके ट्विटर पे दोबारा से जो है अपना फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। और अगर आप पचास डॉलर जीतना चाहते हो तो मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए, जो यहाँ पे यूट्यूब में कमेंट कीजिए, which altcoin do you think is going to pump the hardest in this bull cycle? मैं हर बार की तरह आपको अपना आंसर तो बताता ही हूँ। मेरा मानना है Ethereum has a good chance, and then I feel Solana also has very very good chance to give दस गुना या पंद्रह गुना शायद अगर हम लकी हुए काइंड ऑफ रिटर्न। आप अपने फेवरेट ऑल्ट कोइन का टाइप कीजिए और अपना ख्याल रखिए दोस्तों, अपना B U S D, U S D T address डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, जय हिंद।